हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आप सबका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि हम पूरे घर की brick या एक वॉल की bricks जो ईंटें निकालनी होती हैं वो हम एक मिनट के अंदर कैसे निकालें। इस वीडियो में मेरे साथ आप लोग लास्ट तक बने रहिए। मैं पूरा हंड्रेड परसेंट कहता हूँ कि आप लोग इस वीडियो के बाद आप किसी भी घर में किसी भी बिल्डिंग की या किसी भी वॉल की brick एक मिनट के से कम में निकाल सकते हो, वो भी मैक्सिमम bricks, यानी कि वो brick की जैसे हम मिनिमम brick bricks, ठीक है दोस्तों, यानी कि जब भी हम एस्टिमेट करते हैं एस्टिमेट करते हैं तो फिर जो हमारी कॉस्ट आती है या नंबर ऑफ bricks आते हैं उनमें हम टेन परसेंट क्या करते हैं, ऐड करते हैं, मार्जिन लेके चलते हैं कि कंस्ट्रक्शन पे कम ना हो जाए। बट इन इस इस लॉजिक के थ्रू साइट पे प्रैक्टिकली मैं बता रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इस लॉजिक के थ्रू आपको मैं मिनिमम नहीं मैक्सिमम bricks, यानी कि उससे ज़्यादा आपको आपकी साइट पे ईंटें नहीं लगने वाली हैं, ठीक है दोस्तों। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। ये एक वॉल है दोस्तों और ये फ़िलहाल तो चार इंची है, ठीक है दोस्तों। आप इसे नौ इंची अप्रॉक्सीमेट वैल्यू निकलेगी, नौ इंची वॉल के लिए भी निकाल सकते हो, मैं लास्ट में बताता हूँ। ये चार इंची वॉल है और ये brick है, ठीक है दोस्तों। तो इसकी जो साइज़ है वो लेंथ जो है, ठीक है दोस्तों, वो है ट्वेल्व फीट और जो विड्थ है मतलब हाइट है वो टेन फीट है, ठीक है दोस्तों। तो अब हम देखते हैं इसका सबसे पहले क्या करेंगे, इस बारह बारह फीट को इंच में कन्वर्ट कर लेंगे, यानी कि हमें पता है one feet is equal to twelve inch, ठीक है दोस्तों। तो बारह गुणे बारह कितना हो जाएगा, वन फोर्टी फोर इंच हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे, हमें अगर कैसे भी पता हो जाए कि एक लाइन में कितनी bricks हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, number of bricks in one line, ठीक है, या एक रद्दा, एक रद्दा भी बोलते हैं साइड पे मिस्त्री लोगों को अगर समझाना या बताना हो तो रद्दा बोलते हैं। और तो ये क्या होगा, brick का साइज़ क्या हो जाएगा, ऐसे ये नौ इंच होती है ना, तो हम नौ इंच ही लेके चल रहे हैं, ना कि अभी हम प्लास्ट वो मॉर्टर कंसीडर नहीं कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ brick ही कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है। brick का साइज़ नौ इंच हो जाएगा, तो एक लाइन में कितनी, 144 डिवाइडेड बाई नौ, तो कितनी हो जाएंगी, 16 bricks हो जाएंगी, ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं कि अगर हाइट में कितनी लाइंस हैं, पूरी टेन फीट हाइट में कितनी लाइंस अगर पता हो जाए तो इससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारी जो bricks हैं वो निकल आएंगी। तो देखते हैं, एक फीट में अप्रॉक्सीमेटली 3.5 यानी कि साढ़े तीन या फिर चार, साढ़े तीन से चार रद्दे रहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप देख लो एक फीट में कितना हुआ, बारह इंच हुआ ना। तो हाइट कितनी होती है brick की, ये brick की हाइट तीन इंच, साढ़े तीन इंच होती है, तो लगभग में आपका जाएगा कि चार रद्दे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चार लाइंस जाएंगी, यानी कि दस फीट की हाइट में, यानी कि दस फीट हाइट में नंबर ऑफ लाइंस कितनी हो जाएंगी दस फीट की हाइट में, टेन इंटू फोर यानी कि फोर्टी लाइंस। ठीक है, ये वेरी करता है, डिपेंड करता है कि कितना मोर्टर मिस्त्री ने लगा रखा है। ठीक है, ये thirty six to forty vary करता है, तो मैं मैक्सिमम ही कंसीडर करके चल रहा हूँ, जिससे कि आप लोगों की जो एस्टिमेशन कॉस्ट हो या bricks, नंबर ऑफ bricks हैं वो मैक्सिमम ही निकलें और उससे ज़्यादा हमें ना मंगानी पड़े पड़े साइट पे। ठीक है दोस्तों, तो total number of bricks in wall कितनी हो जाएंगी, दस फीट हाइट थी और हमारी एक रद्दे में कितनी सोलह bricks लग रही हैं, तो दस, दस लाइन में दस फीट की, दस फीट में फोर्टी लाइंस होंगी, तो इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि छः सौ चालीस bricks हमारी टोटल लगेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही हम पूरे घर की भी कैलकुलेट करके बताएंगे। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को मैं पूरे घर की bricks कैलकुलेट करके बताऊंगा तीनों मेथड से। ये बहुत इजी मेथड है, आप सिर्फ और सिर्फ थर्टी मिनट थर्टी सेकेंड में इसे कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल आपकी, आपकी जो एग्जांपल के लिए ले लेते हैं, ठीक है, कैसे हम करेंगे, मान लीजिए दस फीट है, दस फीट की लेंथ हो गई, तो इसको हम पहले इंच में कन्वर्ट करेंगे तो एक सौ बीस इंच हुआ। ठीक है, एक सौ बीस इंच हुआ, इसे हम नौ से डिवाइड कर देते हैं तो ये समथिंग कितना आएगा, बारह। ठीक है दोस्तों, तो ये लगभग में आपका आएगा थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री। ठीक है दोस्तों, तो थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री आएगा, यानी कि चौदह, आप चौदह कंसीडर कर लीजिए, चौदह रद्दे हो गए। अब दस फीट की हाइट दीवार में कितने, चालीस होते हैं, तो चौदह गुणे चालीस करोगे आप जब, तो आपका जो आएगा वो होगा पाँच सौ साठ bricks. ठीक है दोस्तों, तो कितना मिनिमम, मैं ज़्यादा ज़्यादा मैक्सिमम आपको थर्टी सेकेंड ही लगेंगे। आप पूरे घर की लेंथ निकाल लीजिए, डिवाइड कर दीजिए, इंच में कन्वर्ट कर लीजिए, इंच में कन्वर्ट करने के बाद नौ इंच से डिवाइड कर लीजिए, जितनी नंबर ऑफ bricks आए उसको चालीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए। अगर दस फीट की हाइट है, अगर अलेवन फीट की हाइट है तो चौवालीस से कर दीजिए, सिंपल।
ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को समझ में आया होगा। और ऐसे ही वीडियोज़ की नोटिफि आप नोटिफिकेशंस पाने के लिए या देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। थैंक यू, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।